नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या समाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Hemant सरकार के 3 साल, सीएम ने Jharkhand को दी 890 करोड़ की सौगात। Jharkhand की हेमंत सोरेन सरकार ने 3 साल का कार्यकाल आज पूरा कर लिया है। इस अवसर पर गुरुवार 29 दिसंबर को प्रोजेक्ट भवन में आयोजित विशेष कार्यक्रम में प्रदेश की जनता को 890 करोड़ रुपए की योजनाओं की सौगात दी। बता दें, किसानों के खाते में 232 करोड़ रुपए ऑनलाइन ट्रांसफर किए गए। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने इस अवसर पर विश्वास जताया है कि प्रदेश जल्द तरक्की करेगा। हेमंत सोरेन ने सूखा राहत योजना को ऐतिहासिक कदम बताया है। उन्होंने कहा है कि प्रदेश में कई बार सूखा पड़ा, लेकिन जिस तरह से उनकी सरकार ने किसानों को समय रहते राहत दी, आज तक किसी सरकार ने ऐसा नहीं किया। सीएम ने कहा है कि सूखा राहत योजना के तहत 6,64,000 किसानों के बैंक अकाउंट में 232 करोड़ रुपए आज ट्रांसफर किए गए। वहीं श्री सोरेन ने कहा है कि किशोरी समृद्धि योजना का लाभ 552 बच्चियों को मिला है। इसमें 21.5 लाख से अधिक बच्चों को स्कॉलरशिप दी गई। इस मद में सरकार ने 438 करोड़ रुपए दिए हैं। इसी तरह कुल मिलाकर सरकार ने एक दिन में 890 करोड़ रुपए का वितरण किया है। Jharkhand ने 20 साल तक दमन और शोषण का दंश झेला। Jharkhand मुक्ति मोर्चा के कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन ने कहा है कि उनकी सरकार सत्ता में आई है तो विकास को गति दी। इसका परिणाम है कि राज्य के कोने कोने में लोगों के चेहरे पर आज खुशी साफ दिख रही है। लोगों ने 20 साल तक दमन और शोषण का दंश झेला है। सड़कों पर आए दिन धरना प्रदर्शन होते रहते थे। 3 साल से हम जनता के साथ खड़े हैं, आगे भी खड़े रहेंगे। इसीलिए लोगों को इस सरकार से आस है। उन्होंने कहा है कि अभी लंबा सफर बाकी है। 20 साल में पहली बार यहाँ कुछ हलचल हो रही है। आज हमारे राज्य के बच्चे विदेश में पढ़ने जाते हैं। हेमंत सोरेन ने कहा है कि रोजगार सृजन में, नौकरी के क्षेत्र में हमने बेहतरीन काम किए हैं। भविष्य में कई चुनौतियां आएंगी, लेकिन हम उसके लिए मानसिक रूप से तैयार हैं। हमने लक्ष्य तय रखा है कि उनके अनुरूप काम कर रहे हैं। आज सरकारी कर्मचारी, किसान, मजदूर, नौजवान, शिक्षित सब खुश हैं। पहली बार खेल पदाधिकारियों की नियुक्ति भी हुई है। मुख्यमंत्री कप फुटबॉल और नेशनल थ्रोबॉल का फाइनल आज। महिला वर्ग में Ranchi जोन की विजेता और उपविजेता टीमें राज्य स्तरीय मुख्यमंत्री कप प्रतियोगिता 2022 के फाइनल में पहुंच गई है। वहीं पुरुष वर्ग में धनबाद और चाईबासा के बीच फाइनल खेला जाएगा। बता दें, बुधवार को महिला वर्ग के पहले सेमीफाइनल में Ranchi ने 3-0 से जीत दर्ज की थी। वहीं Ranchi की ओर से पूनम और कलावती ने गोल किए। दूसरे सेमीफाइनल में Ranchi रनर ने चांदनी कुमारी के गोल से 1-0 से जीत दर्ज की है। इधर बिरसा स्टेडियम में खेले गए पहले सेमीफाइनल में धनबाद विनर ने Ranchi विनर को 1-0 से हराया। धनबाद की ओर से विकास टुडू ने गोल किया। वहीं दूसरे सेमीफाइनल में dumka ने चाईबासा को 1-0 से पराजित किया है।
पुलिस के साथ मुठभेड़ में 5 लाख का इनामी नक्सली चंद्रभान पाहन ढेर। लोहरदगा जिले के बगड़ू थाना क्षेत्र के कोरगो गांव में गुरुवार के अहले सुबह जिला पुलिस बल और सीआरपीएफ के जवानों के साथ भाकपा माओवादी नक्सली संगठन के 15 लाख के इनामी रविंद्र गांजू के साथ हुई मुठभेड़ की घटना में एक नक्सली के मारे जाने की सूचना है। मुठभेड़ में मारे गए नक्सली के 5 लाख के इनामी होने की बात सामने आ रही है। हालांकि पुलिस पूरे मामले में फिलहाल कुछ भी कहने से बच रही है। मारे गए नक्सली के बारे में भाकपा माओवादी के सब जोनल कमांडर चंद्रभान पाहन के होने की बात कही जा रही है। इधर पुलिस मुठभेड़ में मारे जाने के बाद चंद्रभान पाहन शव की शिनाख्त को लेकर पुलिस हरकत में आ गई है। पुलिस ने सेन्हा थाना के उगरा मेढो गांव पहुंचकर चंद्रभान पाहन के पिता बिगना उरांव को शव की पहचान को लेकर लोहरदगा सदर अस्पताल बुलाया। पुलिस की एक टीम चंद्रभान पाहन के गांव गई हुई थी। Jharkhand में मौसम विभाग का अलर्ट जारी। Jharkhand में अगले 48 घंटे में न्यूनतम तापमान में 4 डिग्री सेल्सियस से 6 डिग्री सेल्सियस तक की कमी आ सकती है। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया है कि अगले 24 घंटे में न्यूनतम तापमान गिरने से ठंड बढ़ने के आसार हैं। बता दें, देश के उत्तरी हिस्से में हो रही बर्फबारी और सर्द हवाओं के असर Jharkhand पर भी पड़ रहा है। इसी वजह से पिछले दिनों राज्य के उत्तरी और मध्य हिस्से के जिलों में न्यूनतम तापमान में कमी दर्ज की गई। मौसम विज्ञान केंद्र Ranchi के पूर्वानुमान के अनुसार ही पिछले दिनों राज्य के उत्तरी और मध्य भाग में न्यूनतम तापमान में 4 से 6 डिग्री की कमी दर्ज की गई। वहीं इन क्षेत्रों में अगले 48 घंटे में 2 से 3 डिग्री तक पारा और नीचे आने की संभावना है। सरना स्थल जमीन विवाद मामले में सड़क जाम। Ranchi में सरना स्थल की जमीन बेचने के विरोध में सड़क जाम कर स्थानीय लोगों ने जमकर हंगामा किया। लोगों का आरोप है कि उनके धार्मिक स्थल को जमीन दलालों द्वारा बेचने का प्रयास किया जा रहा है। सदर थाना क्षेत्र के कोकर मोहल्ले के पास विरोध प्रदर्शन की वजह से शहर के बुट्टी मोड़ से लेकर कांटा टोली तक काफ़ी देर तक जाम लगा रहा। बता दें, गुरुवार को राजधानी में सदर थाना क्षेत्र के कोकर मोहल्ले के पास काफ़ी उहापोह के साथ पुलिस और पब्लिक के बीच काफ़ी नोकाझोंकी देखने को मिली। डेला टोली के पास स्थित सरना स्थल की जमीन बेचने का आरोप लगाकर स्थानीय लोगों ने कारोबारियों के खिलाफ सड़क जाम किया। पीएम मोदी की बीमार मां के लिए Ranchi में रुद्राभिषेक। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मां बीमार हैं, उनका इलाज अहमदाबाद के UN Mehta Institute of Cardiology and Research Centre में चल रहा है। पीएम नरेंद्र मोदी की मां जल्द स्वस्थ हो, इसके लिए Ranchi के पहाड़ी मंदिर में भाजपा के नेताओं और कार्यकर्ताओं ने भगवान भोलेनाथ की आराधना और रुद्राभिषेक कराया। बता दें, रुद्राभिषेक पूजा का नेतृत्व प्रदेश के भारतीय जनता पार्टी के कार्य समिति सदस्य संजय जायसवाल ने किया। ऐतिहासिक पहाड़ी मंदिर के पुजारी माखन और मनोज मिश्रा के साथ 5 पुजारियों की टीम ने भगवान भोलेनाथ का पूजन पूरे मनोयोग और श्रद्धा भाव से कराया। साथ ही पीएम मोदी की माता जी के शीघ्र स्वस्थ होने की कामना की।
Hemant सरकार के 3 साल पर बीजेपी ने जारी किया आरोप पत्र। Hemant सरकार के 3 साल पूरे होने पर सियासत तेज है। विपक्षी दल भारतीय जनता पार्टी ने Hemant सरकार के 3 साल को झूठा, लूट और भ्रष्टाचार वाली सरकार बताया। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने गुरुवार को आरोप पत्र जारी करते हुए कहा है कि Hemant सरकार जनहित के मुद्दे पर फेल है। बीजेपी की ओर से जारी आरोप पत्र में कहा गया है कि मुख्यमंत्री, मंत्री और विधायक भ्रष्टाचार में संलिप्त हैं। दीपक प्रकाश ने मुख्यमंत्री पर सीधा भ्रष्टाचार का आरोप लगाते हुए कहा है कि आज़ाद भारत के इतिहास में पहली घटना है जब किसी प्रदेश के मुख्यमंत्री ने अपने हस्ताक्षर से खनन पट्टा लिया हो। उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री के भाई बसंत सोरेन, पत्नी कल्पना सोरेन, प्रेस सलाहकार अभिषेक प्रसाद पिट्टू, विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा, विधायक सुदिव्य कुमार, मंत्री मिथिलेश ठाकुर, विधायक दीपक बिरुआ और शिक्षा एवं मद्य निषेध मंत्री जगन्नाथ महतो भी जांच के दायरे में हैं। उन्होंने Hemant सोरेन पर परिवारवाद का आरोप लगाते हुए कहा है कि राजनीति में ही नहीं बल्कि लूट में भी परिवारवाद शामिल है। Jharkhand में नए डीजीपी के नामों पर शीघ्र निर्णय। Jharkhand के डीजीपी नीरज सिन्हा 11 फरवरी 2023 को सेवानिवृत्त हो रहे हैं। इससे पहले नए डीजीपी को लेकर पुलिस महकमे में चर्चाओं का बाजार गर्म है। यह जल्द तय हो जाएगा। Jharkhand के नए डीजीपी के चयन को लेकर प्रक्रिया शुरू हो गई है। राज्य सरकार द्वारा यूपीएससी को वरीय आईपीएस अधिकारियों की सूची भेजी गई ताकि वरीयता की जानकारी राज्य सरकार को दे सके। मिली जानकारी के अनुसार यूपीएससी में 9 जनवरी को बैठक होगी, जिसमें वरीयता तय कर सरकार को जानकारी दी जाएगी। भाजपाइयों ने निकाली जन आक्रोश रैली। Hemant सरकार के 3 साल पूरे हो चुके हैं। 3 वर्षीय कार्यकाल में राज्य सरकार आपराधिक घटनाएं रोकने में विफल रही है। इनके खिलाफ भाजपा कार्यकर्ताओं ने 29 दिसंबर को जन आक्रोश रैली निकालकर मुख्यमंत्री Hemant सोरेन का पुतला दहन किया। बता दें, जन आक्रोश रैली वीर कुंवर सिंह चौक से मेन रोड होते हुए टीन बाजार चौक में जाकर जनसभा में तब्दील हो गई तथा वहीं पुतला फूका गया। कार्यकर्ताओं ने Hemant सरकार विरोधी नारे लगाए। रैली का नेतृत्व Jharkhand के पूर्व मंत्री लुइस मरांडी ने की। कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा है कि Hemant सरकार के कार्यकाल में आपराधिक घटनाओं में लगातार इजाफा हो रहा है। आदमखोर तेंदुआ से डर के साये में गांव वालों की जिंदगी। गढ़वा के रमकंडा थाना क्षेत्र के कुशवार गांव में बुधवार की शाम आदमखोर तेंदुआ द्वारा एक बच्चे को मारे जाने के एवं गुरुवार की सुबह सिरकी गांव के डैम किनारे एक ग्रामीण द्वारा एक ही साथ 3 जंगली जानवर देखे जाने की सूचना के बाद आक्रोशित हुए ग्रामीणों ने गुरुवार की सुबह लाठी डंडे से लैस होकर जंगली जानवरों को घेरने का प्रयास किया, लेकिन तब तक जंगली जानवर वहां से भाग निकला। इसके बाद ग्रामीणों ने जानवरों के पग मार्ग देखकर उसे पकड़ने की मांग को लेकर रमकंडा भंडरिया मुख्य मार्ग के सिरकी गांव के समीप सड़क को सुबह 8 बजे से 12 बजे तक 4 घंटे जाम किया। ग्रामीण वन विभाग के अधिकारियों को मौके पर बुलाने की मांग पर अड़े हुए थे।
बिजली विभाग ने किसान को थमाया 2 करोड़ का बिल। JBVNL अक्सर अपने कारनामों की वजह से सुर्खियों में रहता है। कभी गलत बिजली बिल तो कभी बिना कंज्यूमर बने ही लोगों को बिल दे देने को लेकर आयोग की किरकिरी होती रहती है। बड़े अधिकारियों के आदेश के बावजूद बिलिंग एजेंसी सुधरने का नाम नहीं ले रही। एजेंसी अपने काम का तौर तरीका नहीं बदल रही है। वहीं विभाग के इंजीनियर भी निर्देशों को ताक पर रखकर कार्य कर रहे हैं। एजेंसी उपभोक्ताओं को गलत बिल थमा दे रही है। बता दें, ताज़ा मामला कांके प्रखंड से आया है, जिसमें उपभोक्ता नेसार आलम को एजेंसी ने करोड़ों रुपए का बिल थमा दिया, जिसके बाद उपभोक्ता बिजली कार्यालय का चक्कर लगाते फिर रहे हैं। दरअसल new capital division area Kanke sub division के तहत कांके ऊपर कोनकी के रहने वाले नेसार आलम भुक्तभोगी बने हैं। उनका एक साल का बिजली बिल 2,29,64,430 रुपये थमा दिया गया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.